Hello friends, welcome to my channel. आज हम सीटेट के लिए एसएसटी के महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एक लोकतांत्रिक सरकार का आधारभूत सूचक का लागू करना आवश्यक है। प्रतिनिधित्व की अनुपातिक व्यवस्था, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार, first past the post system, क्षेत्रीय प्रतिनिधित्व। इसमें राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार। मुख्यमंत्री को कौन नियुक्त करता है? प्रधानमंत्री, राज्यपाल, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, राष्ट्रपति। इसमें राइट हो जाएगा ऑप्शन बी, राज्यपाल। किसी क्षेत्र की विविधता को ऐतिहासिक और भौगोलिक कारक प्रभावित करते हैं। इस कथन के संदर्भ में निम्न में से कौन सा युग्म असंगत है? जोधपुर और जैसलमेर, ग्वालियर और झांसी, लाहौर तथा लखनऊ, दार्जिलिंग और कैलिम्पोंग। इसमें राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, लाहौर तथा लखनऊ। भारत का वर्णन करने के लिए विविधता में एकता वाक्यांश किसने दिया? महात्मा गांधी ने, रविंद्रनाथ टैगोर ने, जवाहरलाल नेहरू ने या फिर बंकिम चंद्र चटर्जी ने। इसमें राइट आंसर हो जाएगा जवाहरलाल नेहरू ने। निम्नलिखित में से क्या विविधता का एक उदाहरण नहीं माना जा सकता है? बहुभाषी समाज, जाति व्यवस्था, धार्मिक बहुलवाद, बहुसंस्कृतिवाद। इसमें राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जाति व्यवस्था। शत्रु राज्य द्वारा आक्रमण के मुख्य लक्ष्य मंदिर थे, क्योंकि मंदिरों को सरलता से अधिकार में लिया जा सकता था, मंदिर बहुत समृद्ध थे, मंदिर शक्ति एवं संपत्ति को निरूपित करते थे, मंदिरों का निर्माण परिधियों पर किया गया था। इसमें राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मंदिर शक्ति एवं संपत्ति को निरूपित करते थे। निम्नलिखित में से कौन सा मुगल चार बाग का एक स्थल नहीं है? लाल महल बारी, कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद, हुमायूं का मकबरा, शालीमार बाग। इसमें राइट हो जाएगा ऑप्शन बी, कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद। ए और बी कथनों को पढ़िए और सही उत्तर का चयन करें। अशोक पहला शासक था जिसने अभिलेखों द्वारा अपने संदेशों को लोगों तक पहुंचाने की कोशिश की। अशोक के ज़्यादातर अभिलेख प्राकृत भाषा में और ब्राह्मी लिपि में लिखे हुए थे। केवल ए, केवल बी, ए और बी दोनों, ए और बी दोनों नहीं। इसमें राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ए और बी दोनों सही है। कंधार अफगानिस्तान से प्राप्त अशोक के अभिलेख दो लिपियों में लिखे हुए हैं, वे हैं यूनानी तथा अरामेइक, यूनानी तथा पालामेइक, अरामेइक तथा पाली, अरामेइक तथा लैटिन। इसमें राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यूनानी तथा अरामेइक। विनय पिटक एक ग्रंथ है जो अभिलेखित करता है बौद्धों के नियम, जैन धर्म की शिक्षाएं, वैदिक कर्मकांड, शिक्षकों के मध्य बातचीत। इसमें राइट हो जाएगा ऑप्शन ए, बौद्धों के नियम। इंडस शब्द को संस्कृत में डैश कहा जाता है। हिंदोज, इंडोज, सिंधु, भारत। इसमें राइट हो जाएगा ऑप्शन सी, सिंधु।
अफ्रीका के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? अफ्रीका का एक बड़ा हिस्सा दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। यह एकमात्र महाद्वीप है जिसके मध्य से कर्क रेखा, भूमध्य रेखा और मकर रेखा गुजरती है। गोबी रेगिस्तान इस महाद्वीप में स्थित है। यह पश्चिम से यूराल पहाड़ों द्वारा एशिया से पृथक किया गया है। इसमें राइट हो जाएगा ऑप्शन बी। यह एकमात्र ऐसा महाद्वीप है जिसके मध्य से कर्क रेखा, भूमध्य रेखा और मकर रेखा गुजरती है। निम्नलिखित में से कौन सा महापाषाण युगीन स्थल है? ब्रह्मगिरी, दाऊजली हैंडिंग, भीमबेटका, मेहरगढ़। इसमें राइट हो जाएगा ऑप्शन ए, ब्रह्मगिरी। निम्नलिखित में से कौन भ्रंशोत पर्वत है? वॉसजेस पर्वत, हिमालय पर्वत, अपलेशियन पर्वत, यूराल पर्वत। इसमें राइट हो जाएगा ऑप्शन ए, वॉसजेस पर्वत। निम्न में से ऊर्जा के परंपरागत स्रोत के समूह की पहचान कीजिए। जल विद्युत, भूतापीय ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा, परमाणु ऊर्जा, सौर ऊर्जा, जल विद्युत, खनिज तेल, प्राकृतिक गैस, ईंधन, कोयला, ईंधन, बायोगैस। इसमें राइट हो जाएगा ऑप्शन सी, खनिज तेल, प्राकृतिक गैस, ईंधन। बायोगैस अनिवार्य रूप से निम्न में से किन का मिश्रण है? मीथेन और हाइड्रोजन, मीथेन और हीलियम, मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन और नाइट्रोजन। इसमें राइट हो जाएगा ऑप्शन सी, मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड। वायु विभिन्न गैसों का सम्मिश्रण है। वायु के विषय में सही कथन का चुनाव कीजिए। पौधे वायु से सीधे नाइट्रोजन लेते हैं, हरे पौधे ऑक्सीजन छोड़ते हैं, हीलियम आर्गन और ऑक्सीजन गैस वायु में प्रचुर मात्रा में है, छोटे छोटे धूलि कण वायु में मौजूद हैं। ए और सी सही है, बी और डी गलत है, ए और डी सही है, बी और सी गलत है, बी और डी सही है, ए और सी गलत है, बी सी सही है, ए डी गलत है। इसमें राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, बी और डी सही है, ए और सी गलत हो जाएगा। खनिजों को उनके प्रकारों से सुमेलित कीजिए तथा सही विकल्प का चयन कीजिए। इसमें राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ए का फोर्थ हो जाएगा, बी का थर्ड हो जाएगा और सी का फर्स्ट हो जाएगा और डी का सेकंड हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, शहरों में गांवों की अपेक्षा अधिक तापमान रहता है, सही विकल्प का चयन कीजिए। कंक्रीट और धातु निर्मित भवन दिन में गर्म हो जाते हैं। एसाफेल्ट निर्मित सड़कें गर्म हो जाती हैं। भीड़ वाले ऊंचे भवन गर्म हवा रोक लेते हैं। शहरों में अधिक खुले स्थान और पेड़ होते हैं। ए, बी और सी, बी, सी और डी, ए, बी और डी, ए, सी और डी। इसमें राइट हो जाएगा ऑप्शन ए, ए, बी और सी सही है।
निम्नलिखित में से कौन सी वायु में मौजूद गैसों में से ग्रीन हाउस गैस है? Argon, hydrogen, helium, carbon dioxide. इसमें राइट हो जाएगा ऑप्शन डी, कार्बन डाइऑक्साइड। निम्नलिखित कथनों को पढ़िए तथा सही विकल्प का चयन कीजिए। अभिकथन ए, सजीव और उनके चारों ओर के वातावरण का परस्पर संबंध पारिस्थितिकी तंत्र का निर्माण करता है। कारण आर, सभी पौधे, पशु और मनुष्य अपने चारों ओर के वातावरण पर निर्भर हैं। ए और आर दोनों सही है, ए और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है। ए सही है और किंतु आर गलत है, ए और आर दोनों गलत है। इसमें सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ए और आर दोनों सही है परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है। यदि भूकंप आता है तो पृथ्वी की सतह पर कंपन होता है और भूकंपी तरंगें दूर सभी दिशाओं में जाती हैं। निम्न विकल्पों में से कौन से विकल्प भूकंप को समझने में सहायक होंगे? उद्गम केंद्र, भूकंप लेखी, प्लेट सीमा, एस तरंगे, निकास मेंटल, पी तरंगे, क्रेटर लावा, गैसें, रिक्टर, बहिर्जनिक बल। इसमें राइट हो जाएगा ऑप्शन ए, उद्गम केंद्र, भूकंप लेखी, प्लेट सीमा। निम्नलिखित कथनों को पढ़िए तथा सही विकल्प का चयन कीजिए। अभिकथन, उष्णकटिबंध सर्वाधिक गर्मी पाता है और वर्ष भर गर्म रहता है। कारण, कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच सभी अक्षांश रेखाओं पर वर्ष में कम से कम एक बार दिन के मध्य सूर्य सिर पर रहता है। ए और आर दोनों सही है परंतु आर ए की सही व्याख्या करता है। ए और आर दोनों सही है परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है। ए सही है किंतु आर गलत है। ए और आर दोनों गलत है। इसमें राइट हो जाएगा ऑप्शन ए, ए और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या करता है। निम्नलिखित कथनों को पढ़िए तथा सही विकल्प का चयन कीजिए। अभिकथन, विषुवत रेखा ग्लोब पर एक महत्वपूर्ण संदर्भ बिंदु है। कारण, विषुवत रेखा पृथ्वी को उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध में बांटती है। ए और आर दोनों सही है परंतु आर ए की सही व्याख्या करता है। ए और आर दोनों सही है परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है। ए सही है किंतु आर गलत है। ए और आर दोनों गलत है। इसमें राइट हो जाएगा ऑप्शन ए, ए और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या करता है। मानसून पवने हैं ग्रहीय पवने, मौसमी पवने, स्थायी पवने, स्थानीय पवने। इसमें राइट हो जाएगा ऑप्शन बी, मौसमी पवने। निम्नलिखित कथनों को पढ़िए तथा सही विकल्प का चयन कीजिए। अभिकथन, स्थल की ऊंचाई एवं वनस्पति की विशेषताएं एक दूसरे से संबंधित हैं। कारण, वनस्पति की वृद्धि ढाल एवं मिट्टी की परत की मोटाई पर निर्भर करती है। ए और आर दोनों सत्य है और आर ए की सही व्याख्या करता है। ए और आर दोनों सत्य है लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं है। ए सत्य है लेकिन आर असत्य है। ए और आर दोनों असत्य हैं। इसमें राइट हो जाएगा ऑप्शन बी, ए और आर दोनों सत्य हैं लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं है।
किसी, किस प्रकार के वन में नर्म काष्ठ वाले वृक्ष जैसे चीड़, देवदार आदि पैदा होते हैं या उगते हैं? शीतोष्ण पर्णपाती वन, शीतोष्ण सदाबहार वन, शंकुधारी वन, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन। इसमें राइट हो जाएगा ऑप्शन सी, शंकुधारी वन। निम्न विशेषताओं से पृथ्वी के ताप कटिबंध की पहचान कीजिए। दोपहर का सूर्य कभी भी सिर के ऊपर नहीं होता है। इन क्षेत्रों का तापमान मध्यम होता है। ये उत्तरी गोलार्ध में कर्क रेखा एवं उत्तर ध्रुव वृत्त तथा दक्षिणी गोलार्ध में मकर रेखा एवं दक्षिण ध्रुव वृत्त के बीच वाले क्षेत्र हैं। शीत कटिबंध, शीतोष्ण कटिबंध, उष्ण कटिबंध या फिर उत्तर एवं दक्षिण ध्रुव। इसमें राइट हो जाएगा ऑप्शन बी, शीतोष्ण कटिबंध। ग्लोब के विषय में कौन से कथन सही हैं? ग्लोब पृथ्वी का वास्तविक मॉडल है। ग्लोब आकार और प्रकार में भिन्न हो सकते हैं। ग्लोब पर देश, महाद्वीप और महासागर उनके सही आकार में दिखाए जाते हैं। यह स्थिर और ना घूमने वाला है। ए बी और सी, ए सी और डी, ए बी और डी, बी सी और डी। इसमें राइट हो जाएगा ऑप्शन ए, ए बी और सी। कायांतरित शैल के बारे में दिए गए ए, बी और सी कथनों पर विचार कीजिए और सही विकल्प का चयन कीजिए। आग्नेय और अवसादी शैल उच्च ताप दाब के प्रभाव में कायांतरित शैलों में परिवर्तित हो जाते हैं। कायांतरित शैल उच्च ताप और दाब के प्रभाव में पिघलकर द्रवित मैग्मा बनाते हैं। संगमरमर एक कायांतरित शैल है। बी और सी सही है तथा ए गलत है। ए और बी सही है तथा सी गलत है। ए बी सी तीनों सही हैं, ए सी सही है और बी गलत है। इसमें राइट हो जाएगा ऑप्शन सी, ए बी और सी तीनों सही हैं। देशांतर के संबंध में निम्न दो कथनों पर विचार कीजिए। सभी देशांतरीय याम्योत्तरों की लंबाई समान होती है। प्रमुख याम्योत्तरों का मान 180 डिग्री देशांतर होता है। सही उत्तर का चयन कीजिए। ए सही है तथा बी गलत है, ए गलत है और बी सही है, ए तथा बी दोनों सही है, ए और बी दोनों गलत हैं। इसमें सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ए सही है तथा बी गलत है। खनिजों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? खनिज बिना किसी मानवीय हस्तक्षेप के प्राकृतिक प्रक्रियाओं द्वारा निर्मित होते हैं। अभ्रक और क्रोमाइट अहलो अलौह खनिज हैं। जो खनिज कम गहराई में स्थित होते हैं उन्हें विवृत खनन द्वारा निकाला जा, जाता है। खनिज अनवीकरणीय संसाधन है। ए बी और सी, बी सी और डी, ए बी और डी, ए सी और डी। इसमें सही हो जाएगा ऑप्शन डी, ए सी और डी। निम्नलिखित में से कौन सा संगठन उपनिषदों में विश्वास करता है? ब्रह्म समाज, रामकृष्ण मिशन, सत्य शोधक समाज, सेवा समाज। इसमें राइट हो जाएगा ऑप्शन ए, ब्रह्म समाज।
एलोरा की गुफा का भित्ति चित्र जिसमें विष्णु को नरसिंह अर्थात पुरुष सिंह के रूप में दिखलाया गया है, किस काल की कृति है? गुप्त काल, गुर्जर प्रतिहार काल, राष्ट्रकूट काल या फिर चालुक्य काल। इसमें राइट हो जाएगा ऑप्शन सी, राष्ट्रकूट काल। दिए गए आरेख में सूर्य, पृथ्वी और चंद्रमा के स्थान को ध्यान से देखें और बताएं कि इसमें क्या दर्शाया गया है। सूर्य ग्रहण, चंद्र ग्रहण, वृहद ज्वार, निम्न ज्वार। इसमें सही हो जाएगा ऑप्शन डी, निम्न ज्वार। अधिकांश दुर्गम क्षेत्रों में और आपदाओं के समय लोगों को बचाने और भोजन, जल, कपड़े और दवाओं का वितरण करने के लिए यातायात का कौन सा साधन बेहद उपयोगी है? रेल मार्ग, सड़क मार्ग, जल मार्ग या फिर वायु मार्ग। इसमें राइट हो जाएगा ऑप्शन डी, वायु मार्ग। वर्षा और कोहरा जैसी घटनाएं वायुमंडल की किस परत के अंदर होती हैं? क्षोभ मंडल, समताप मंडल, बहिर्मंडल, बाह्य वायुमंडल। इसमें सही हो जाएगा ऑप्शन ए, क्षोभ मंडल। पृथ्वी की विभिन्न परतों को क्रम में आंतरिक से बाह्यतम परत तक पहचानिए। मेंटल पर्पटी बाहरी क्रोड आंतरिक क्रोड, आंतरिक क्रोड बाहरी क्रोड पर्पटी मेंटल, आंतरिक क्रोड बाहरी क्रोड मेंटल पर्पटी, पर्पटी मेंटल बाहरी क्रोड आंतरिक क्रोड। इसमें सही हो जाएगा ऑप्शन सी, आंतरिक क्रोड बाहरी क्रोड मेंटल पर्पटी। भारत ग्रीनविच के पूर्व में साढ़े बयासी पूर्व पर स्थित है। भारत का मानक समय क्या होगा यदि ग्रीनविच मीन समय एक बजे अपराह्न है? साढ़े सात पी एम, साढ़े छः पी एम, साढ़े छः ए एम, साढ़े सात ए एम। इसमें राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, साढ़े छः अपराह्न यानी साढ़े छः पी एम। अस्पृश्यता डैश के आधार पर भेदभाव को संदर्भित करती है। लिंग, जाति, वंश, शारीरिक विकलांगता। इसमें राइट हो जाएगा ऑप्शन बी, जाति। भारत के विभिन्न राज्यों में से किस एक राज्य में हड़प्पा के नगर सबसे बड़ी संख्या में मिले हैं? हरियाणा, गुजरात, जम्मू और कश्मीर, पंजाब। इसमें राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, गुजरात। कथन ए और बी को पढ़कर सही विकल्प का चयन कीजिए। कथन ए, अशोक का धम्म ईश्वर की पूजा पर बल देता था। कथन बी, अशोक का धम्म बुद्ध के उपदेशों से प्रेरित था। ए और बी दोनों सही हैं, ए और बी दोनों गलत हैं, केवल ए सही है, केवल बी सही है। इसमें सही हो जाएगा ऑप्शन डी, केवल बी सही है। निम्नलिखित में से मानचित्र के घटक के संदर्भ में विषम का चयन करें। दूरी, दिशा, प्रतीक, पैमाना। इसमें राइट हो जाएगा ऑप्शन डी, पैमाना। कौन से बौद्ध साहित्य में बौद्ध संघ के लिए बनाए गए नियमों का वर्णन मिलता है? सुत्त पिटक, विनय पिटक, अभिधम्म पिटक, बुद्ध चरिता। इसमें सही हो जाएगा ऑप्शन बी, विनय पिटक।
जब नदी मैदान में प्रवेश करती है तो यह मुड़ जाती है, जो कहलाता है बड़े मोड़ बनाकर बहती है। बाढ़ का मैदान, विसर्प, चाप झील, तटबंध। इसमें राइट हो जाएगा ऑप्शन बी विसर्प। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.